Assalam o Alaikum students, welcome to my YouTube channel world of education. और आज हम world of education की इस video के अंदर Module no 131 to 140 तक क्लियर करेंगे इंशाल्लाह। और आपको पता है कि आपका जो सिलेबस है वो न्यू अपडेट हुआ हुआ है। इंशाल्लाह जैसे ही आपका जो फाइनल टर्म की प्रिपरेशन है वो आपकी जो डेट शीट आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा इसी चैनल पर। और जैसे ही मेरे पास जो पास्ट पेपर्स हैं जो दो, जो 2020 के हैं तो वो भी आएंगे तो वो भी मैं आपके साथ इंशाल्लाह शेयर कर दूँगा। तो आपने इस मॉड्यूल को तमाम तर वीडियोस को अच्छी तरह देखना है, लेक्चर्स को अपने प्रिपेयर करना है, उसके बाद पास्ट पेपर देखने हैं और उसके बाद अपना पेपर अटैम्प्ट करना है। इंशाल्लाह आपका जो सी जी पी है बहुत अच्छा आप गेन कर लेंगे। तो video को काइंडली लास्ट तक लाजमी देखिएगा। चलते हैं अपनी video की तरफ। Module no 131 है आपके पास जो, जो software engineering testing phase है। अगर मैं आपको थोड़ा सा इससे पीछे लेके जाऊँ तो हमने 130 तक क्लियर किया था और 130 तक हमने क्लियर ये किया था कि अब हमने यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन फेज़ तक बात की थी। और इम्प्लीमेंटेशन का मतलब ये होता है कि अब आपने इम्प्लीमेंट करवा दिया चीज़ों को, प्रोग्राम को सेट वगैरह करने के बाद आपने इम्प्लीमेंट किया कि क्या ये सही कंडीशन में काम कर रहा है, जो यूज़र की है, जो आपके क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी, या ये काम करना उसने स्टार्ट कर दिया या नहीं किया। तो चलते हैं Module no thirty one thirty one की तरफ। तो अब आ जाता है टेस्टिंग फेज़। टेस्टिंग फेज़ के अंदर आप क्या करते हैं, आप टेस्ट करते हैं एक्यूरेसी को, कितनी परसेंट एक्यूरेसी है। जहाँ पर लिखा हुआ है in the traditional development. Traditional का मतलब होता है रिवायती डेवलपमेंट के तौर पर फेज़ पे पास्ट टेस्टिंग होती है। इसके अंदर आप क्या करते हैं, आप प्रोसेस करते हैं, डीबगिंग प्रोग्राम्स होते हैं। इसके अलावा कंफर्मिंग होता है कि फाइनल सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट जो है वो क्या कंपेटेबल है। इसके अलावा जो रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन है क्या उसने पूरा किया या नहीं किया। इसके अलावा जो दूसरा जो है डिज़ाइन और वैलिडेशन वगैरह की बात कर रहा है कि आप डिज़ाइंस को देखा जाता है कि यूज़र ने जो डिज़ाइन हमें कहा था क्या ये उसी के अकॉर्डिंगली बना हुआ है या थोड़ा सा आगे पीछे हो गया है। तो ये टेस्टिंग के अंदर सब कुछ आता होता है, ये आपने माइंड में रखना है, ये important है। एज आ आपसे Short question आपसे पूछा जा सकता है कि टेस्टिंग फेज़ के अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं, तो आप 2 से 3 बता सकते हैं, इसके अलावा बताने की ज़रूरत आपको नहीं होती। Module no 132 की बात करें तो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग मेथडोलॉजीज, ये आपका 1 है और यहाँ से आपका थोड़ा सा टॉपिक कॉम्प्लिकेटेड हो गया, तो आपने इसको अच्छी तरह समझ लेना है। मॉडल्स की बात करेंगे यहाँ पर। सबसे पहले क्या कह रहा है आपको, Early approaches to software engineering insisted on performing requirement analysis, design and implementation. यानी जो पुरानी जो आपकी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट होती थी उसके अंदर सिर्फ 3 चीज़ें या 4 चीज़ें लाया करती थी जो कि हमने पीछे पढ़ ली हैं, टेस्टिंग वगैरह। और अब जो आजकल की जो हो रही है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग उसके अंदर क्या होता है, ये आपकी जो सेकंड लास्ट लाइन है पैराग्राफ है वो देखिए, the result was a development process now referred as a waterfall model an analogy that to the fact the development process was allowed to flow in only one direction. ये बहुत ज़्यादा important MCQS है, आता होता है तो आपने इसको देखना है। और इसको अगर आपके पास फिजिकल हैंडआउट्स मौजूद हैं, कोशिश करें अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर के हैं, सेकंड सेमेस्टर के हैं, तो आप फिजिकली हैंडआउट्स लाजमी बाय करें।
तो अगर आपको फिजिकली हैंडआउट्स मौजूद है उसको अंडरलाइन करने के लिए जो वाटरफॉल मॉडल होता है ये सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फ़्लो करता है, इसकी दोनों डायरेक्शंस नहीं होती, ये सिर्फ यूनी डायरेक्शन, यूनी का मतलब ये होता है कि सारी एक डायरेक्शन में जो कि फ़्लो कर रही होती है चीज़, तो ये वही फ़्लो करता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। आगे बात करें तो कह रहा है रिसेंट ईयर्स के अंदर क्या हुआ है कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग टेक्निक्स आई हैं जिसने चेंज कर दिया, reflect the contradictions between the highly structured environment dedicated by the waterfall model and the free wheeling trial and error process वगैरह। ट्रायल एंड एरर के बारे में आपने याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, मैं आगे जाके आपको इसकी तफसील भी बताऊंगा। तो इंक्रीमेंट मॉडल की बात करें, इंक्रीमेंटल मॉडल क्या होता है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इस मॉडल के अंदर क्या होता है, once this version has been tested, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ आपके लिए। तो देखिए यहाँ पर इंक्रीमेंट मॉडल के सेकंड लाइन के बाद लिखा हुआ है कि वंस दिस वर्जन, अगर आपने एक वर्जन को टेस्ट कर लिया एंड परहैप हो सकता है कि evaluated by the by the future user. अब uh, जो फ्यूचर यूज़र है, यानी अब आपका जो यूज़र है फ्यूचर में आपके कोई ना कोई चेंजिंग करवाया आके, मोर फीचर्स एडिट हो सकता है कि मोर फीचर्स एडिट करवाना चाहता हो आपसे या टेस्टेड करवाना चाहता हो, तो इस तरह के फीचर्स को हम इंक्रीमेंटल मॉडल कहते हैं कि एक ही सॉफ्टवेयर के अंदर हमने थोड़े से फीचर्स को मज़ीद ऐड करवाना है, तो इस तरह का जो सारा क्राइटेरिया होता है ये इंक्रीमेंटल मॉडल में कंसिस्ट होता है। उसके आगे बात करें इटरेटिव मॉडल के अंदर, तो एक दूसरा मॉडल इटरेटिव मॉडल होता है जो कि सिमिलर होता है to and in fact sometime equated with the incremental model, although the two are distinct, very distinct और whereas the incremental model carry the notation या nation of extending each preliminary version of the product into large version. अच्छा, प्रीलिमिनरी वर्जन का मतलब ये होता है कि प्री जो आपका मॉडल बना होता है आपने यूज़र को देने से पहले आप एक प्रीलिमिनरी मॉडल्स को दिखाते हैं, वो आपका प्रीलिमिनरी वर्जन होता है जिसके आप खुद टेस्ट करते हैं, खुद चेक करते हैं। तो ये भी आपने याद रखना है, ये एज अ MCQS आपसे पूछा जाता है। उसके आगे अगर बात करें तो आ, कह रहा है कि a significant example of iterative technique, जो इटरेटिव की टेक्निक की जो एग्जांपल है बहुत बड़ी, वो आपके पास आर यू पी है। R U P stand for rational unified process, बेहद important MCQS है, इसको भी आप अंडरलाइन कर लें। इसके अलावा क्या कह रहा है, अब यूनिफाइड प्रोसेस किसे कहते हैं हम लोग, कह रहा है जी in fact its popularity has led to the development of non proprietary या non proprietary version called the ununified process that is available on the non commercial basis. मतलब क्या होता है इसका, कमर्शियल कह लें आप इसे, नॉन कमर्शियल बेसिस, इसका मतलब ये होता है कि यूनिफाइड के ऊपर आप जो है वो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर एक ऐसी पॉपुलैरिटी के साथ जो कि डेवलपमेंट होती है नॉन पॉपुलैरिटी वर्जन की, उसको आप अप्लाई करते हैं और वो आपका यूनिफाइड प्रोसेस होता है। ठीक है, इसको बस आपने एज अ MCQ याद रखना है, इसके अलावा ये यहाँ से कुछ नहीं पूछा जाता। उसके आगे अब हम मेथडोलॉजी जो मेथडोलॉजीज टू है उसकी बात करेंगे। ये मेथडोलॉजी भी इसे कहा जाता है और मेथडोलॉजिक्स भी इसको कहते हैं, ये भी आपने जो है वो याद रखना है। तो फोटोकॉपिंग, फोटोकॉपी आपको पता है कि फोटोकॉपी का मतलब ये होता है कि एक जगह से दूसरी जगह डॉक्यूमेंट या एक, एक ही डॉक्यूमेंट से बेहद उसकी फोटोकॉपी को इन्वेस्ट कर लेना, निकाल लेना, रिट्राइव कर लेना किसी भी मशीन के थ्रू, वो फोटोकॉपी का प्रोसेस कहलाता है।
इन, अब यहाँ पर देखें फोटोकॉपी का मतलब क्या है कि in which incomplete version of the propose system. Propose system कहते हैं जो आपका जो सॉफ्टवेयर बन रहा होता है उसे हम कहते हैं ये अभी जो है वो मेकिंग कंडीशन में है, तो ये आपका प्रपोज्ड सिस्टम है। तो अब यहाँ पर कह रहा है कि आपको फ़ोटोकॉपिंग के अंदर जो आपकी इनकम्प्लीट वर्जन होता है किसी भी प्रपोज सिस्टम का वो प्रोटोटाइप कहलाता है। प्रोटोटाइपिंग और फोटोटाइपिंग में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। फोटोटाइप आपको यहाँ पर इसीलिए बताया है क्योंकि यहाँ पर एक जो ओवरऑल आपका जो पुराना लेक्चर था, जो पुरानी बुक थी, उसके अंदर ये थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट इसका प्रोटोटाइपिंग से पहले थोड़ा सा फोटोटाइपिंग का लिखा हुआ था। तो आपने ये फोटोटाइपिंग को याद रखना है। फोटोटाइप का मतलब ये होता है और प्रोटोटाइप का मतलब ये होता है। ये बेसिकली दो मेन डिफरेंस है प्रोटोटाइपिंग और फोटोटाइपिंग में, ठीक है। यानी फ़ोटो करना, जब हम कहते हैं ना फोटो कॉपिंग करवा लेंगे, फोटो कॉपी कर लें, तो प्रोटोटाइपिंग इसी चीज़ का नाम होता है। तो बात करते हैं in which incomplete version of the propose system called prototype. जो आपका इनकम्प्लीट वर्जन होता है ये प्रोटोटाइप कहलाता है। ये बहुत ज़्यादा important Short question भी है और MCQS भी है, इसको आपने देख लेना है। फिर उसके बाद एवोल्यूशनरी प्रोटोटाइपिंग का मतलब क्या होता है, फाइनल सिस्टम जो है प्रोसेस का, यानी अब आपने क्या किया है, अब आपने अपने जो प्रपोज सिस्टम है उसको फाइनल तक ले गए हैं, फाइनल सिस्टम तक आपने वो कर दिया है, तो वो आपका जो है वो एवोल्यूशनरी प्रोटोटाइपिंग कहलाएगा। इसके अलावा बात करें थ्रू अवे या आपके पास होता है, हाँ थ्रू अवे प्रोटोटाइपिंग इसे कहते हैं। This approach is known as throw away prototyping. An example of, इसके थोड़े से पीछे डेफिनेशन है आपके पास जो है, मोर अट्रैक्टिव सिचुएशन में प्रोटोटाइपिंग जो होती है वो डिस्कार्ड कर देती है favour of a fresh implementation of a final design. This approach, यानी कि इसका मतलब ये है कि आप जो फ्रेश इंप्लीमेंटेशन करते हैं ना अपने सॉफ्टवेयर के ऊपर, तो वो आपके पास थ्रू अवे प्रोटोटाइपिंग कहलाती है। रैपिड प्रोटोटाइपिंग का मतलब ये होता है कि बेसिकली बहुत ज़्यादा अगर आपका यूज़र कहता है कि मुझे ये काम आप एक साल का सिर्फ एक महीने में करके दे दें, तो आप बेसिकली जो होता है बिल्कुल बेसिक काम उनको करके दे देते हैं, तो वो आपकी रैपिड प्रोटोटाइपिंग होती है। रैपिड का मतलब यह होता है कि तेज़ी के साथ आपने जो है वो काम करना है। ओपन सोर्स डॉक्यूमेंट की बात करें, बाकी नीचे पैराग्राफ है, आपने खुद से पढ़ लेना है इसको। ओपन सोर्स डॉक्यूमेंट की बात करें तो वो कह रहा है a less formal incarnation of incremental and iterative ideas that has been used for years by computers is known as open source document. कह रहा है कि ऐसा जो इनकारनेशन होता है इंक्रीमेंटल और इटरेटिव आइडियाज़ का, जिसे बहुत सालों से हम कंप्यूटर के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, उसको हम लोग ओपन सोर्स डॉक्यूमेंट कहते हैं। दैट इज़ या this is the mean by which today's free software is produce. यानी ओपन सोर्स डॉक्यूमेंट का मतलब ये होता है कि हाँ आजकल जो फ्री सॉफ्टवेयर आपको जो मिलते हैं तो ये आपको जो आप, आप बिल्कुल फ्री इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जिसने क्रिएट किया होता है उसने पीछे से कुछ ना कुछ दे के वो सॉफ्टवेयर को क्रिएट किया करवाया होता है। तो इसके अलावा फ्री सॉफ्टवेयर को हम ओपन सोर्स डॉक्यूमेंट कह सकते हैं, ये इसकी एग्जांपल है। एज MCQS आपसे पूछा जा सकता है, इसको भी आपने देख लेना है।
उसके आगे क्या कह रहा है आपको, most pronounced shift from the waterfall model is represented by the collection of methodologies known as agile method. जो बहुत ज़्यादा कलेक्शन होती है मैथडोलॉजीज़ की, वो आपके पास जो एजल या एगल मेथड होता है वो कहलाती हैं, जो कि पर्पज़ इसका ये होता है कि quick implementation on the incremental basis, यानी कि इसके लिए क्या होता है कि इंक्रीमेंटेशन बेसिस पे हमें बहुत ज़्यादा क्विक इंप्लीमेंटेशन करनी होती हैं, यूज़र की रिक्वायरमेंट को पूरा वगैरह करना होता है। इसके अलावा आगे MCQs आ गया, XP stand for extreme programming, ये भी आपने देख लेना है, इसको भी आपने याद कर लेना है। नेक्स्ट की बात करें तो ये आपने खुद से सारा एक दफ़ा खुद से रीड कर लेना है, मुश्किल कुछ भी नहीं है। आपका जो बेसिकली जो मेन सब्जेक्ट है वो मैं आपको दिखाता और बताता जा रहा हूँ, तो वो आपने खुद से एक दफ़ा ट्राई कर लेना है। <clears throat> थर्ड की बात करें तो थर्ड मॉडुलैरिटी की बात कर रहा है। मॉडुलैरिटी क्या होती है आपके पास, uh, would be close to the impossible when dealing with large software system if, if it were not for modularity, that is the division of software into the manageable unit generally called mod, uh, modules. तो modules का मतलब ये होता है या मेथडोलॉजी का मतलब ये होता है कि अगर एक, जिस तरह मैं आपको एग्जांपल दूँ, आपकी पूरी CS101 की बुक जो है ये एक मॉडुलैरिटी है और आप लेक्चर्स को जो करते हैं तो वो आपका मॉड्यूल है। इसी तरह से बहुत बड़ा ट-, अगर आप सॉफ्टवेयर क्रिएट कर रहे हैं तो सॉफ्टवेयर को छोटे-छोटे हिस्सों में डिवाइड कर लिया जाता है, जिसे हम मॉड्यूल्स कहते हैं, ठीक है। उसके आगे बात करें, modules come in a variety of forms, ये important MCQs है पूरी line, which come in a variety of form या dash come in a variety of form, तो modules होते हैं, इसको आप अंडरलाइन कर लें। उसके आगे बात करते हैं, ये आपने खुद से एक बार रीड कर लेना स्ट्रक्चर चार्ट का। तो स्ट्रक्चर चार्ट क्या होता है, बेसिकली आप जब अपना सॉफ्टवेयर जो होता है वो क्रिएट कर रहे होते हैं तब आपको एक स्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है। आप यूज़र से लेते हैं कि किस किस तरह का स्ट्रक्चर हमें चाहिए या किस तरह का स्ट्रक्चर आप बनवाना चाहते हैं, तो उस स्ट्रक्चर के मुताबिक हम आपका काम कर देंगे। तो वो बेसिकली एक पेज होता है जिस पर लिखा जाता है, तो उस पेज को, उस जो जिस पर स्ट्रक्चर क्रिएट किया जाता है उसको स्ट्रक्चर चार्ट कहा जाता है। तो ये आपके पास एक डायग्राम है, तो यहाँ से आप देखें इसने समझाने की आपको कोशिश की हुई है। ये कंट्रोल गेम है और यहाँ से आपने सर्विस, अ, वो सर्व भी करना है, रिटर्न भी करना है, तो कंप्यूटर पाथ करना है, और इसके अलावा अपडेट स्कोर है। तो ये तमाम चीज़ें आप नेक्स्ट जो है उसके अंदर जाके सीखेंगे अपना जो, अ, नेक्स्ट सेमेस्टर है आपका। तो अभी आपको यहाँ पर परेशान होने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ आपने यहाँ पर कहानियों को अच्छी तरह पढ़ लेना है। कपलिंग की बात करें तो बहुत ज़्यादा important है और ये फाइनल टर्म के अंदर, अ, बहुत दफ़ा पूछा गया था 2020 के अंदर। ये मॉड्यूल बहुत important है, 135, इसको आपने देख लेना है। कपलिंग क्या होती है? The idea is that any future modification will likely apply to only a few of module, uh, modules following, allowing the person making the modification to concentrate. इसका मतलब ये होता है कि आ-, अगर आपने सिर्फ और सिर्फ कुछ modules पे, यानी बहुत बड़े सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर के अंदर के, अ, अंदर से आपने कुछ सॉफ्टवेयर का हिस्सा चेंज करवाना है, तो कुछ सॉफ्टवेयर के हिस्से को चेंज करवाने के नाम को जो हम कहते हैं वो मो-, हम लोग कहते हैं कपलिंग को। नीचे इसकी डेफिनेशन देखें तो डेफिनेशन आपको क्या कह रहा है कि इंटर modules को अगर आप चेंज करवाना चाहते हैं, कुछ ना कुछ आपने, अ, उसके अंदर चेंज करना है एक छोट बहुत बड़े सॉफ्टवेयर के अंदर छोटे से हिस्से में, तो उसे हम कपलिंग का नाम दे देते हैं, ये कपल हो जाता है।
कंट्रोल कपलिंग की बात करें तो वो कह रहा है inter module coupling occur in several forms. जो इंटर मॉड्यूल कपलिंग होती है उनको तामीर या बनाया जाता है सेवरल फॉर्म्स के अंदर। वन इज़ कंट्रोल कपलिंग, एक होती है कंट्रोल कपलिंग विच ऑकर, जिसको बेसिकली बनाने का मकसद क्या है, when a module passes control of execution to another as in a functional call. यानी कि जब भी आपके पास आपका मॉड्यूल आ जाए तो हम उससे क्या करें, पूरा बनाने के बजाय जो है एक फंक्शन हम कॉल कर लें और फंक्शन कॉल कॉल करने के बाद हमारे पास पूरा उसका स्ट्रक्चर आ जाए और उसके अंदर कुछ ना कुछ चेंजिंग करके यूज़र को रिटर्न कर दी जाए। तो ये काम होता है कंट्रोल कपलिंग का, यानी कि चीज़ों को कंट्रोल करना कंट्रोल कपलिंग के पास होता है, या आप इससे भी याद रख सकते हैं। जिस तरह आप नीचे एक एग्जांपल दे रहा है प्लेयर ए प्लेयर बी, तो प्लेयर ए ने क्या करना है कि अगर वो कोई गेम खेल रहा है तो उसने कार को कंट्रोल करना है, तो वो कंट्रोल किससे कर रहा है, कंट्रोल कपलिंग से। तो ये इसने एग्जांपल दी हुई है, इसको आपने याद रखना है। फिर डेटा कपलिंग की बात करें तो कह रहा है another form of inter module coupling is data coupling which refer to the sharing of data between modules. इसका मतलब क्या होता है कि ये डेटा मॉड्यूल जो होता है ये शेयरिंग कर रहा होता है डेटा को एक जगह से दूसरी जगह पर। If two modules interact with the same item of data then modification made to one module may affect the other. Uh, important line है, इसको आपने देख लेनी है कि कह रहा है कि अगर दो मॉड्यूल जो है वो अगर इंटरेक्ट करें एक ही एटम पर डेटा के, यानी अगर फॉर एग्जांपल अगर एक मॉड्यूल जो है उसका डेटा ज़ीरो है, दूसरे मॉड्यूल का डेटा भी ज़ीरो है, तो ये दोनों जो है वो मसला कर सकते हैं सॉफ्टवेयर के अंदर। तो इसीलिए डेटा कपलिंग को मैनेज करना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो डेटा कपलिंग क्या होता है, इसका काम ये होता है कि डेटा को शेयर करना, ये भी आपको समझ आई होप आ चुका होगा। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डिज़ाइन देखें तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डिज़ाइन आप सब विंडो सेवन, विंडो एट, एक्सपी वगैरह वगैरह, विंडो टेन को इस्तेमाल करते हैं। तो इसका मकसद ये होता है कि आपने ऑब्जेक्ट्स को लेके उसी को देख के काम कर लेना। तो ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है, ये हमने पहले बड़े अच्छी तरह क्लियर किया हुआ है। ग्लोबल डेटा किसे कहा जाता है? ग्लोबल डेटा का मतलब ये होता है कि बहुत बड़ा डेटा, यानी कि पूरी दुनिया का अगर डेटा कहा जाए उसको इकट्ठा कर दिया जाए तो वो ग्लोबल डेटा की फॉर्म में आ जाता है। इसी तरह से अगर आप पूरे सॉफ्टवेयर के डेटा को इकट्ठा कर रहे हैं, this mean that is called the global data. ठीक हो गया। नेक्स्ट की बात करें तो 136 मॉड्यूल में कोहेशन, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। ऑलमोस्ट 135 से लेकर 140 तक मॉड्यूल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इनको आपने अच्छी तरह से देख लेना है और कुछ भी समझ अगर नहीं आएगा तो आपने मुझसे कमेंट्स में काइंडली लाजमी पूछ लेना है। मैं इंशाल्लाह एज सुन एज पॉसिबल आपको कमेंट का रिप्लाई करके आपको आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूंगा। तो क्या कह रहा है अब क्वेश्चन का, just as important are minimising the coupling between modules in maximising the internal building within each module. ये लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको समझना भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो कह रहा है कि इंपॉर्टेंट ये है कि मिनिमाइज कपलिंग होनी चाहिए और मैक्सिमाइज जो होता है वो इंटरनल बिल्डिंग के अंदर आपका जो कोहेशन है वो मैक्सिमम होनी चाहिए। मैं फिर रिपीट करूंगा, 2020 के अंदर बहुत दफ़ा यहाँ से क्वेश्चंस आए हैं और बेतहाशा क्वेश्चंस आए हैं। तो क्या कह रहा है आपको कि मिनिमाइज़ जो है, यानी मिनिमाइज़ क्या होना चाहिए, आपकी जो कपलिंग है उसको मिनिमाइज़ होना चाहिए और मैक्सिमम आपकी क्वेश्चन को होना चाहिए। क्यों होना चाहिए ये आगे जाके आप पढ़ेंगे।
क्वेश्चन कहते किससे हैं? The term cohesion refer to the internal building और in other word the degree of relatedness of a module internal parts. यानी कि मॉड्यूल्स के जो इंटरनल पार्ट्स होते हैं उनका नाम क्वेश्चन होता है। आगे बात करें तो वो कह रहा है appreciate the importance of cohesion, we must look beyond the initial development of the system and consider. ये एक सारी लाइफ साइकिल की आपको बात बता रहा है, इसको आपने खुद से काइंडली रीड कर लेना है। अब हम बात करेंगे लॉजिकल क्वेश्चन की। तो लॉजिकल क्वेश्चन क्या होता है, ये आपका डिफरेंस भी आता होता है दो या तीन नंबर का, differentiate between the logical cohesion and the functional cohesion. तो इसका देखें तो वो कह रहा है a weak form of cohesion, जो वीक फॉर्म होती है क्वेश्चन की is known as logical cohesion, तो वो लॉजिकल क्वेश्चन कहलाती है। और उसके बाद कह रहा है कि a stronger form of cohesion is known as a functional cohesion. जो स्ट्रॉन्गर फॉर्म होती है किसी भी क्वेश्चन की, यानी internal parts of the module की, वो आपके पास फंक्शनल होती है। इसको आपने याद रखना है और उसके बाद पूरा एक दफ़ा इसको अच्छी तरह रीड आउट कर लेना है। एग्जाम्पल भी दे, ये आपको देख लें, ईजी है, मुश्किल नहीं है ये भी। आगे बात करें तो इंफॉर्मेशनल हाइडिंग, इंफॉर्मेशनल हाइडिंग या, अ, या है, हाँ हाइडिंग, इंफॉर्मेशनल हाइडिंग का क्या होता है, अ, ये कॉन्सेप्ट भी वो कह रहा है कि डिज़ाइन को कैप्चर करने के लिए बहुत ज़्यादा important है, which refer to the restriction of information to the specific portion of the software system. इसका मतलब ये है कि ये रिस्ट्रिक्शन लगा देता है कुछ ना कुछ स्पेसिफिक पोर्शन पे सॉफ्टवेयर सिस्टम के। ये क्यों होता है? इसीलिए होता है, इन्फॉर्मेशन को हाइड करना इसलिए होता है क्योंकि अगर आपका दो पार्टनर अगर मिलके एक सॉफ्टवेयर को क्रिएट कर रहे हैं और अगर एक पार्टनर आपसे जो है वो चीट कर जाता है, धोखा देता है, तो वो इन्फॉर्मेशन हाइडिंग होगी तो आप इस पर क्लेम कर सकते हैं। ये पूरा सॉफ्टवेयर का एक सिस्टम होता है जिससे आगे जाके आप अच्छी तरह से मज़ीद नेक्स्ट जो सेमेस्टर है उनके अंदर पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा हिस्सा बता रहा है आपको कि इन्फॉर्मेशन को हाइड करना कुछ ना कुछ यूज़र से भी और जो आपका बाकी जो आप जिनको सॉफ्टवेयर दे रहे हैं, बनाने के दे रहे हैं और यूज़र्स को आप आगे सेल करें, उनसे हाइड करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। Term information should be interpreted in a base sense including any knowledge about the structure and content of the program unit. यानी कि आप किसी को भी यूज़र के अलावा या आप जिन-, मतलब यूज़र आगे किसी को सॉफ्टवेयर आम बंदे को इस्तेमाल करने के लिए दे रहा है तो वो कुछ ना कुछ इसका जो स्ट्रक्चर और Content है वो लोगों को नहीं दिखा सकता। क्यों नहीं दिखा सकता? क्योंकि हो सकता है कि वैसा ही वो उस ओवरऑल Content को कॉपी करें और अपना सॉफ्टवेयर बना लें, तो इससे नुकसान हो सकता है। तो ये आपने लाजमी देख लेना है। उसके बाद पूरा पैराग्राफ पढ़ लें। इन्फॉर्मेशन को हाइड, हाइड करना क्यों ज़रूरी है, आपको यही बता रहा है कि इन्फॉर्मेशन को हाइड करना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि अ, दूसरे यूज़र्स आपका सॉफ्टवेयर दोबारा से क्रिएट ना कर लें। उसके अलावा मैं यहाँ पर थोड़ा सा अगर जूम करूँ तो ये देखें आखिरी लाइन है एग्जाम्पल ऑफ, कि एग्जाम्पल क्या है, the f-, uh, the former are maximising cohesion and minimising coupling. दोबारा आपके साथ ये बात शेयर कर रहा है तो इसको आपने लाजमी देख लेना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपने स्किप नहीं करना। नेक्स्ट अगर बात करें ए-, एक सौ अठतीस की तो कंपोनेंट्स, कंपोनेंट्स क्या होते हैं, ये आ गया ऑफ द शेल्फ प्रोग्राम, जो कि मैंने आपसे कहा था कि मैं आगे जाके आपको डिटेल से बताऊंगा। तो वो क्या कह रहा है, we have already mentioned that an obstacle in the field of software engineering in the lack of Prefabricated off the shelf building blocks from which large software system can be constructed. यानी कि वो कह रहा है कि अभी हमारे पास कमी है बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स की, जिसके अंदर हम बेसिकली बहुत बड़े बड़े जो सॉफ्टवेयर्स हैं उनको क्रिएट कर सकें। The modular approach to the software development promises hope is the regard in particular object oriented. ये आपको सारी वो सी प्लस प्लस की एग्जांपल दे रही है, आप खुद से एक बार रीड कर लें, यहाँ पर कुछ भी नहीं है। कंपोनेंट्स की बात करते हैं तो वो कह रहा है an object is actually a special case of a more general concept of component. कोई भी ऑब्जेक्ट जो होता है वो एक्चुअली क्या होता है, स्पेशल केस होता है एक किसी भी जनरल कॉन्सेप्ट का, वो कंपोनेंट का, विच इज़ बाय डेफिनेशन, जिसकी डेफिनेशन इस तरह की जाएगी, और रीयूजेबल यूनिट ऑफ सॉफ्टवेयर, जिसको आप रीयूज़ कर रहे हैं यूनिट को अपने सॉफ्टवेयर के अंदर, यानी आपका जो यूनिट रीयूज़ हो रहा है बार बार, आप अगर एक ही यूनिट को दूसरे सॉफ्टवेयर में भी क्रिएट करने के लिए इस्तेमाल करें तो वो आपका कंपोनेंट कहलाएगा। ठीक है, कंपोनेंट की समझ नहीं है तो आपने मुझसे कमेंट्स में लाजमी पूछ लेना है। कंपोनेंट का आर्किटेक्चर क्या होता है, also known as component based software engineering. Research in the development and use of the component has led to the engineering field. वो कह रहा है कि अभी हमें डेवलपमेंट करने की ज़रूरत है, रिसर्च है, and use of the component, और कंपोनेंट्स को इस्तेमाल करना, ये भी एक इंजीनियरिंग फील्ड है जिसे हम जो है वो कंपोनेंट का आर्किटेक्चर कहते हैं। इसके अलावा कंपोनेंट असेंबलर क्या होता है, आप सबको पता है असेंबली, असेंबलर जो होता है वो एक ऐसा प्रोग्राम है या एक ऐसी लैंग्वेज है असेंबली जिसे आप अपने प्रोग्राम में लिख सकते हैं। विंडोज़ भी आपकी असेंबली में बनी हुई हैं। तो वो कंपोनेंट असेंबलर का मतलब ये होता है कि ये सॉफ्टवेयर के सिस्टम को जो कि आपको बहुत दफ़ा इस्तेमाल करना पड़ता है असेंबली लैंग्वेज के अंदर, तो वो आपका कंपोनेंट ऑफ असेंबलर कहलाएगा। उसके आगे बात करें तो आगे आपने खुद से एक दफ़ा पढ़ लेना। डेटा पैटर्न की बात करें तो डिज़ाइन सॉरी पैटर्न की बात करें, अब डिज़ाइन पैटर्न के अंदर ये होता है कि a design pattern is a pre developed model for solving a recurring problem in software design. यानी कि डिज़ाइन पैटर्न जो होता है ये एक प्री डेवलप मॉडल होता है। प्री डेवलप का मतलब ये होता है कि ये पहले से बना हुआ होता है फॉर सॉल्विंग, सॉल्व करने के लिए आ रिकरिंग प्रॉब्लम। रिकरिंग प्रॉब्लम का मतलब है कि बार बार आने वाली प्रॉब्लम, बार बार जिन प्रॉब्लम्स को हम फेस कर रहे हैं इन सॉफ्टवेयर डिज़ाइन, सॉफ्टवेयर के डिज़ाइन के अंदर। फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर the adapter pattern provide a solution to a problem that often occur when constructing software from pre prefabricated modules. यानी कि इसका मतलब यह है कि अगर आपको एक ही प्रॉब्लम बार बार आ रही है, बार बार आई, तो उसके लिए आप एक प्री जो डेवलप मॉडल है वो क्रिएट कर लेते हैं और जब भी आपके पास वो प्रॉब्लम आती है आप उस मॉडल को कॉल करते हैं, वो मॉडल को इस्तेमाल करते हैं करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं। तो ये एक डिज़ाइन होता है। डेफिनेटली डिज़ाइन का जो मसला होता है वो बहुत दफ़ा आ रहा होता है, तो इसीलिए हम लोगों को ये ज़रूरत पड़ी है कि हम प्री जो आपका होता है मॉडल उसको क्रिएट करें। उसके बाद लास्ट मॉडल की बात करें 140 की, तो ये भी डिज़ाइन पैटर्न से ही जो है वो कंसिस्ट है और उसी पे कंसिस्ट करता है। तो देखिए यहाँ पर आपको बता रहा है, डिज़ाइन की एग्जांपल्स दे रहा है।
क्या कह रहा है आपको कि factory design pattern is a commonly use in design pattern where we need to create loosely coupled system. Factories के अंदर क्या होता है, हमें ज़रूरत पड़ती है कि हम लूजली कपल्ड सिस्टम को इस्तेमाल करें। Basically it comes under creational pattern and it is use to create instance and reuse it. यानी इसका मतलब ये है कि आपकी अगर कोई भी जो गाड़ी है, जिस तरह मैं अगर आपको यहाँ से बताऊँ एग्जांपल से, तो देखें एक कार, आपके पास एक कार है, तो इस कार ने क्या करना है, इस कार का ये कोई कोई ना कोई इसका पार्ट ख़राब हो गया है, तो आप क्या करेंगे, आप इसके पार्ट को सिर्फ चेंज करवा लेंगे और ओवरऑल आपकी जो कार होगी वही चलना स्टार्ट हो जाएगी। इसी तरह से सॉफ्टवेयर के अंदर भी होता है। सॉफ्टवेयर के अंदर आपको जो बताते हैं वो यही होता है कि आपके साथ जो है वो शेयर कर रहे होते हैं अपनी इन्फॉर्मेशन को, और जो अगर आपके पास कोई भी ख़राब हो जाए पार्ट, तो आपके जो पार्ट्स होते हैं उनको सही करने के लिए वो आपको आपको जो सॉफ्टवेयर होते हैं तो वो आप कुछ ना कुछ कंपोनेंट ख़राब हुए होते हैं वो सही कर देते हैं, और जिससे बेसिकली आपको जो सॉफ्टवेयर दोबारा चलना स्टार्ट हो जाता है। तो आई होप Dear Students आपको समझ आ चुकी होगी। कुछ भी अगर आपको समझ नहीं आया तो आपने मुझसे कमेंट्स में लाजमी पूछ लेना है, मैं इंशाल्लाह आपके कमेंट का रिप्लाई करके एज सुन एज पॉसिबल आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूंगा। तो यहाँ तक आपका Module no 140 था। आई होप आपको समझ आ चुकी होगी। कुछ भी अगर आपको समझ नहीं आया तो आपने कमेंट्स करके लाजमी पूछ लेना है। इसके अलावा स्टूडेंट्स आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अभी मेरा चैनल इनिशियलाइजेशन पर है, आ, आप इसको सपोर्ट करें। इसका लिंक सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर जो भी आप इस्तेमाल करते हैं काइंडली वहाँ पर दें, और ताकि मेरे सब्सक्राइबर्स इंक्रीज़ हो सकें और मुझे भी फ़ायदा आपके लिए वीडियोस बनाने में हो सके। वीडियो अच्छी लगने पर इसको लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलें। आगे जाके इंशाल्लाह जैसे ही मुझे फाइनल टर्म के जो प्रिपरेशन है मैं आपको इस चैनल पर करवाऊंगा, और जैसे ही फाइनल टर्म का जो पेपर्स मेरे पास आएंगे जो हमारे स्टूडेंट्स अटैम्प्ट करेंगे, हम आपके साथ फ़ौरन आफ्टर विद इन आफ्टर फाइव मिनट्स आपके साथ शेयर कर देंगे। सब्सक्राइब अगर आपने किया होगा तो आपको वो मिल जाएगी वीडियो और आप बर वक्त वो है वो जो वीडियो है उसको देख सकेंगे। तो सब्सक्राइब करना मत भूलें और बेल आइकन पर भी लाजमी प्रेस करें ताकि आपको बर वक्त नोटिफिकेशन मिल सके। मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।